नमस्कार, आप देख रहे हैं Devnagri India News. आज से करीब एक महीने पूर्व हमारे वेब के संपादक ने उदयपुर से आने वाली रॉन्ग साइड होकर और डिवाइडर कुदाकर पिंडवाड़ा की ओर आती बसों को लेकर खबर लगाई थी, जिसमें सिरोही परिवहन निगम के मुख्य प्रबंधक को अवगत कराया था। प्रबंधक ने इस विषय को गंभीरता से नहीं लिया। वहीं मुख्य संपादक ने पिंडवाड़ा पुलिस थाना के पुलिस निरीक्षक चंपालाल से भी इस बारे में जानकारी ली थी, जिसमें निरीक्षक महोदय ने बताया था कि इस प्रकार की जानकारी हमें मिलती है तो हमारे द्वारा परिवहन की बसों को चालान काटे जाएँगे और चालकों पर कार्यवाही की जाएगी। लेकिन इस बात को एक महीना बीत गया है, लेकिन उचित कार्यवाही नहीं होने की वजह से परिवहन निगम की बसों के चालकों द्वारा लापरवाही नजर आती दिखाई दे रही है, जिसको लेकर शुक्रवार शाम करीब आठ बजे उदयपुर से आ रही सिरोही डिपो की बस से अचानक डिवाइडर कुदाकर रॉन्ग साइड लिया गया। बस के पीछे से आ रही बलेनो कार के ड्राइवर ने घबराकर कार को डिवाइडर पर ठोक दिया। किस प्रकार की यह घटना है, आइए बलेनो के ड्राइवर से जानकारी लेते हैं।
तो ये अभी यहाँ पर जो डिवाइडर है, यहाँ से बस जस्ट यू टर्न कर रही थी रॉन्ग साइड से और उसको बचाने मतलब वही सामने से गाड़ी बस एकदम ओवरटेक कर रही थी तो उसको बचाने के चक्कर में दूसरी गाड़ी और थी और मेरे बैलेंस बिगड़ गया उस समय।
बस क्या रोंग साइड में थी?
बस रॉन्ग साइड में थी।
जी।
जैसा कि आपने देखा, बलेनो कार का आगे का हिस्सा क्षतिग्रस्त हुआ और कोई जनहानि नहीं हुई। जैसे ही घटना की जानकारी नज़दीकी थाने को मिली तो पुलिसकर्मी मौके पर पहुँचे। कार में पति पत्नी उदयपुर से आ रहे थे और उन्होंने बताया कि बस हमारे आगे आगे चल रही थी और अचानक उन्होंने बिना सिग्नल दिए डिवाइडर कुदाकर रॉन्ग साइड ली। हमने सीट बेल्ट लगाया हुआ था, जिससे कार के एयरबैग खुले और हमें नुकसान नहीं हुआ। यदि इसी तरह से रोडवेज़ के डिपो प्रबंधक ने लापरवाह चालकों के ऊपर कोई उचित कार्यवाही नहीं की तो आगे किसी दिन बड़ी दुर्घटना या जनहानि हो सकती है। क्या प्रबंधक महोदय इसकी जिम्मेदारी लेंगे? हमारे दर्शक भी इस विषय में हमें कमेंट करके बता सकते हैं कि क्या भविष्य में यह लापरवाही बड़ी दुर्घटना का कारण बनेगी। Devnagri India News से जुड़ने के लिए धन्यवाद।